हरे कृष्णा आज का टॉपिक है कोई फिदा है आप पे तो क्या है इस परसन की दिल की हालत और क्या है उनके दिल में आपको लेके ज़स्पात ये जानने की कोशिश करेंगे आज की रीडिंग से दो और एकल डेखे उसमें से लेने वाले हैं पाच-पाच कार्स और साथ ही स टारों में से भी लेंगे पाच मेसेज़ेस तो शुरुबात करेंगे हम कार्ड शाप्र करके क्या है पज़ कि प्रह पाते अगलाना हुआ कि अपरें एंड, बड़गिस। में प्रणस कि प्रणस को हुआ कि अग्ज़ कााव है कि आपको बता ही है कि टारो का सबसे अच्छा का कार्ड माना जाता है तो इनको ऐसा लगता है कि जब से आप इनके जिन्दगी में आए हैं तब से इनकी जिन्दगी बिल्कुल सही रास्ते पर हैं यानि कि जैसे सूरज की रोशनी हम जब भी देखते हैं तो उस वक्त हमें किसी और लाइट की ज़रूरत नहीं पड़ती बलक है या फिर इस रास्ते पर आगे बढ़ना सही है या गलत है तो इस तरह की कई सारी बात हैं जिनको लेके इन्हें काफी ज़दा क्लारिटी मिल चुकी है और में आपके आने तक इनको लग रहा था कि इनकी जिन्दगी काफी ज़दा बोरिंग है स्लो चल रहा है सब इनकी है जिए अपके सांगे सांगे बढ़ना चाहते है शहको है कि आप जब आने से इनकी बartet मिल रहा है और दो या पाजिए औरक फीचर को लेके लिद मिलकों के साथ शायद इनके अभी भी बहस चल रही है, मतलब हो सकता है इनके घरवाले शायद राजी नहीं है, आप दोनों के रिष्टे को लेके, या फिर हो सकता है आपके घरवाले राजे नहीं है, लेकिन ये परसन कम्यूनिकेशन करना चाहते हैं, यहाँ पर जैसे हाथ में ये सौर्ड है, जो उपर की तरफ है, जो रिप्रेजन करती है, कि ये उन लोगों से भी डील करने को तयार है, मतलब यहाँ पर जैसे इस परसन ने काफी सारे सौर्ड इकर टकर करके रखी है, वैसे ही इन्होंने बहुत कुछ सोच के रखा है, कि आखिर ये आपको लेके क्या चाहते है या फिर क्यों चाहते हैं, और इनके दिल और दिमाग में आपको लेके क्या चसपात है, ये भी क्लारिटी को देनी को तयार है, आपको देनी हो या आपके घरवालों को, या इनके घरवालों को, फिर है six of cups, water science, cancer, scorpio, या फिर पाइस, जब भी आपके साथ ये वक्त गुज आरते हैं, उन्हें एक child-like innocence मैसूस होता है, यानि कि जैसे चोटे बच्चे को अगर पांच मिनिट के लिए भी हम खेलने के लिए भाहर बेज दे, तो उसके चहरे पर इतनी खुशिया आती है, वो जूमते होए, नाचते होए, दौडते होए, बाहर की तरप चला जाता है, उसको यह नहीं पता होता कि वहाँ पे वो गिर सकता है, उसको जोट लग सकती, बस innocently उसको यह पता होता है कि मुझे खेलने जाना है, वैसे यह person आपके साथ एक innocence फील करते हैं, यानि कि जो भी time आप दोनों एक दूसरे के साथ बिताते हैं, वो उन्हें बहुत जादा आपको पाने के लिए या फिर आपको हासिल करने के लिए जैसे यह person घोड़े से उतर ही नहीं रहा है, इसका suffer continue है, या फिर आपको कह सकते कि यह अपना मास्क जब तक हटाएगा नहीं चेहरे के ऊपर से तब तक हम नहीं देख पाएंगे कि यह मुस्कुरा रहा है कि रो र हैं लेकिन शायद आपको अपना असली जहरा नहीं दिखाते हैं इस हद तक शायद यह आपको पसंद करते हैं कि almost एक कहते हैं ना दीवानगी की हद में यह person है, बस मुझे जिदगी में आगे बढ़ना है, बस मुझे उसको पाना है, बस मुझे उसी जाहत है, यही ऐसे ही क अरवाल उने कुछ option select करके रखे हुए है, उनके parents से select किया हो सकता है कि इस में से जूद करो या पिर यह या पिर वो ऐसा कुछ हो सकता है, लेकिन यह जो person है वो उनकी तरफ ignorance दिखा रहे हैं और यह अपने decision पर फर्म है, यानि कि इनको पता है कि मुझे जिंदगी में अग साइन हो सकता है, यह person हो सकता है, पास में बहुत ज्यादा angry zone में रहते थे, यानि कि हर कोई notice करता था कि इनको जो स्वभाव है, वो काफी ज्यादा गुस्से वाला है, लेकि जब से यह आप से मिले हैं, इनके अंदर काफी ज्यादा बदला हो चुके हैं, जैसे इस ने शे साइब से इनको मिला है, इनके अंदर काफी ज्यादा transformation हुआ है, और उन्होंने अपने जिंदकी की जो control की डोरी है, वो आपको दे दी है, यानि कि वो चाहते हैं, कि अगर वो गलत रास्ते पे जा रहे हैं, तो आप उन्हें रोके, आपको उन्होंने वो हक दे दिया है, कि आप उन्हें रोक डोक कर सकते हैं, या कर सकती है, तो इस हद तक ये आपको पसंद करते हैं, या पिर चाहते हैं, अब देखते हैं, हमें बाकी के कार्ट्स क्या बताते हैं, आप उन्हें लगता है, कि जितना प्यार आप से इनको मिला है, या जिस तरह से भी आपने इनको हैंडल किया है, इनका गुस्सा हो, इनका मोड स्विंग होना हो, ये खुद को दोच देते हैं, कि मेरा परसन मुझे कितनी अच्छे तरह से ट्रीट करता है, पिर मैं ही ऐसा क कि मैं उसके साथ ऐसा भी हेव करता हूँ, या करती हूँ, तो उस सिचुएशन को जिस साथगी से, जिस सिंप्लिसिटी से आपने हैंडल किया है, वो उस बात के लिए भी आपको काफी ज़्यादा पसंद करते हैं, फिर है, यू आर नॉट विद मी, I am lonely as can be, तो आप उनके साथ नहीं है, यही उनके जिन्दगी का सबसे बड़ा दुख, वो फील करते रहते हैं, और काफी ज़्यादा loneliness फील करते हैं, मतलब हर पर उन्हें बस यही लगता है, कि मुझे इसी परसन के साथ जिन्दगी का हर एक लमा बिताना है, या फिर जीना है, वेन I made you, my life completely changed, उन जैसा कि मैंने कहा कि घरवाले शायद उनके तयार नहीं है, या फिर नाराज है इस रिष्टे को लेके, तो उन्हें पता है कि कुछ लोग है, जो आप दोनों को एक दूसरे के साथ नहीं देखना चाहते हैं, पसंद नहीं करते हैं, तो ये बात भी उनको पता है, लेकिन य कि मैं अगर इस परसन को इतना चाहता हूँ या चाहती हूँ, तो प्रॉब्लम क्या है, मुझे पता है, मैं उसके साथ खुश रहाएंगा, फिर आप लोग क्यों नहीं समझ रहे हैं, तो उनके डिसिजन के लिए ये परसन अपने डिसिजन बदलने को तयार नहीं है, फिर ह आप जब उनके साथ होते हैं, तो उन्हें दुनिया बहुत ज्यादा खुबसूरत लगती है, जो चोटी चोटी आप दोनों के बीच में बाते होती रहती है, जिस तरह से भी आप टाइम स्पेंड करते हैं, एक दूसरे के साथ भले ही एक चोटा सा वाक लेना हो, लेकिन व पाइने रखता है कि जिन्दगी ही नॉर्मल लाइब भी उनको बेहत ज्यादा खुबसूरत लगने लगती है, और इसलिए यह आपको इतना ज्यादा पसंद करते हैं, फिर हैं, I can never free my soul from your love, my dear, तो उन्हें दिल से महसूस होता है कि वो अपने अंतरात्मा को भी आपके प् और physical attraction की बात नहीं हो रही, ना है sexual बातों की, यह heart to heart connection है, यानि कि आप भले ही दुनिया के किसी भी कोने में हो और यह पहसंद दूसरे कोने में, लेकिन आपके प्यार को लेके यह कापी ज्यादा सोचते हैं, और उन्हें एहसास होता है कि यह बहुत सच्चा प्यार किया ह आपने उन से, और इसलिए यह वो आपको बहुत चाहते हैं, फिर है, अवर हार्ट आर कनेक्टेड बाइ इन्विजिबल कॉर्ट, जैसा कि मैंने अभी कहां, उन्हें दिल से यह heart to heart connection महसूस होता है, जो चोटी सी प्यार की नाजुक डूर होती है, जिसको लोग कहते हैं, लेकिन प्यार में बहुत ताकत होती है, और यही ताकत वो फील करते हैं, जब आपके साथ को महसूस करते हैं, फिर है, यू टाच माइ सोल, इवन बिपोर वाट फिजिकल टाच फील, तो आपने उनके सोल को पहले चू लिया है, यानि कि देखते ही, शायद love at first sight, ऐसा आप अपने बाद में एक दूसरे का हाथ थामा, या पिर उन्होंने शायद अब तक आपको प्यार से गले भी लगाया हो, लेकिन उससे पहले उन्हें एहसास हो रहा है कि कितना एजिली आपने उनके दिल को छू लिया था, या सोल लेवल पे कितना उन्होंने आपको मैसूस किय है, फिर है I have so many stories to tell you, तो उनके पास काफी कुछ है जो ये आपको बताना चाहते है, अपने जिन्दगी का सच हो, अपने जिन्दगी में आई कोई मुश्किले हो, अपने घरवालों के बारे में हो, कारियर के बारे में हो, दोस्तों के बारे में हो, जिन्दगी में अगर कासी के उपर गरश था, उसके बारे में हो, फ्यूजर के बारे में हो, तो उन्हें ऐसा लगता है कि मुझे बस इस परसन को, परसन का साथ जाहिए, बस वो मिल जाए, तो मैं अपने दिल के सभी जजबात उसको बता पाऊंगा, ये बता पाऊंगे, मतलब वो काफी जादा कमफर्टिबल आपके साथ फील करते हैं, फिर हैं, I am not prepared, तो राइट ना तो काफी कुछ है, जो ये कहना चाहते हैं, जिंदगी में आगे भी बढ़ना चाहते हैं आपके साथ, लेकिन कुछ बाते हैं, जिनके लिए ये अभी prepared नहीं हैं, और वो कुछ भी बाते हो सकती हैं जैसे seriously, आपके साथ शादी को लेके, इनका final decision भी चल रहा है, ऐसा भी हो सकता है, फिर है, I just want to die in your arms here tonight, तो काफी ज़्यादा प्यार की हदे बाहर करके, ये person आपके बारे में सोच रहे हैं, और जैसे कि ये card बता रहा है, I just want to die in your arms here tonight, तो वो बस चाहते हैं कि आपकी बाह में वो अपना दम तोड़ दे, मतलब वो आगे के बारे में नहीं सोच रहे है, तो नाइट किया रहे है, यानि कि अब जैसे आप से ये दूर या वो बरदाश्त ही नहीं कर पा रहे है, उनको ऐसा लग रहा है कि जैसे आज अभी अगर कुछ आगे बढ़ना नहीं हो रहा ह तो मुझे बस अपनी परसन की बाहों में दम तोड़ देना है, बस उसको देखते हुए मैं ये दुनिया शोड़ दू, मतलब इतना ज्यादा वो आपके उपर विदा है, कि आपको देखते हैं इस दुनिया से रुकसत होनी के बारे में भी ये सोच रहे है, तो आप समझ सक होते हैं कि ये परसन आखिर आप से कितना ज्यादा प्यार करते हैं, तो जांडरल रिडिंग है, have a nice day.